हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में हम आईटीआई से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। जैसे कि आईटीआई की एक अपडेट आई हुई है, जो भी कैंडिडेट यहाँ पे 2014 के बाद एडमिशन लिए हुए हैं और उनका मार्कशीट सर्टिफिकेट में जो गड़बड़ी है, ग्रीवेंस कैसे करेंगे, यानी कि आपका करेक्शन का 2014 के बाद सेशन 2014 के बाद सभी लोगों का यहाँ पे करेक्शन की लिंक ओपन हो गया है। यहाँ पे देखिए ऑफिशियल लेटर भी जारी किया गया है, न्यूज एंड अपडेट में मैं यहाँ पे दिखा देना चाहता हूँ। यहाँ पे जारी किया गया है grievance related to correction of profile legacy training session 2014 onward and guideline कैसे दिया गया है, इसको नोटिस को मैं डाउनलोड करके आप लोगों को दिखा देना चाहता हूँ कि इस नोटिस में क्या बोला गया है, ठीक है। और इसमें हम लोग इसके बाद मैं आप लोगों को ग्रीवेंस करके बताऊंगा कि आपको ग्रीवेंस कैसे करना है ना, स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें फॉलो करते रहेंगे। देखिए grievance related correction of profile of legacy training session 2014 onward, यानी कि 2014 के बाद सेशन 2014 के बाद आपका एडमिशन है 2014 वाले, 2014 के बाद 15, 16, 17, 18, 19, 20 में, और यदि आपका एडमिशन है और आपका नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट जो आया हुआ है, यानी कि आईटीआई की जो certificate NCVT MIS portal पे डाउनलोड करके आप लोग देख लीजिए। यदि किसी तरह की प्रोफाइल रिलेटेड यानी कि name, father name, date of birth, ठीक है, फोटो वगैरह में गड़बड़ी है तो आप सही कर सकते हैं। कैसे सही करेंगे इसके लिए हम डिटेल से वीडियो इसी वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं। देख लीजिए, सबसे पहले आपको एनसीवीटी एमआईएस पोर्टल पे जाना है, कंप्लेंट टूल पे जाना है, ग्रीवेंस पे जाना है और लॉग ग्रीवेंस पे क्लिक करके अपनी सारी चीज़ें सही कर लेना है। मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को फॉलो करके दिखा दे रहा हूँ, आप वही स्टेप फॉलो करिएगा, ठीक है। और सारा यहाँ पे आप लोगों को जो भी प्रॉब्लम है, name, father name, date of birth, mother name, photo वगैरह, प्रोफाइल से रिलेटेड जितनी भी है वो सही कर लेंगे आप अपने ही घर बैठे मोबाइल से ही, ठीक है। तो चलिए हमारे साथ आपको ऑफिशियली वेब, वेबसाइट पे चले जाना है, एनसीवीटी एमआईएस पोर्टल पे। मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखा देता हूँ, ठीक है। और आपको एनसीवीटी एमआईएस पोर्टल पे आ जाना है और यहाँ पे कंप्लेंट टूल बना हुआ है, इस कंप्लेंट टूल पे आप जाएंगे और यहाँ पे देखिए ग्रीवेंस का ऑप्शन आ रहा है। कंप्लेंट टूल पे गए और ग्रीवेंस का यहाँ ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही ग्रीवेंस पे क्लिक करेंगे तो एक और पोर्टल खुलेगा यहाँ पे लाग ग्रीवेंस का, तो इस पर आप लोग को क्लिक करना है लाग ग्रीवेंस पे। अब लाग ग्रीवेंस पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आप लोग को ट्रेनिंग नेम देना है, जो आपका नाम है वो अपना नाम दे दीजिएगा और अपना ग्रीवेंस यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। तो अभी एग्जाम रिलेटेड ग्रीवेंस नहीं है, यदि आपका एग्जाम रिलेटेड जैसे कि आपका नंबर कम हो गया है या ग्रेस मार्क लगा हुआ है, इस तरह कंप्लेन नहीं होगा, सिर्फ प्रोफाइल रिलेटेड ही यहाँ पे ग्रीवेंस होगा, यानी कि नाम, date of birth, father name, photo वगैरह चेंज होने के लिए। अब यहाँ पे अपना नाम, रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर नेक्स्ट पे मैं क्लिक करता हूँ। चलिए मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं नाम डाल दिया, यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे। रजिस्ट्रेशन में आर लगाकर डालिएगा, जैसे आपका सेशन 18 है तो आर one eight zero eight zero करके होगा, डबल जीरो लिखा होगा, उस डबल जीरो को हटाकर आपको आर लगा देना है और यहाँ पे प्रोफाइल रिलेटेड डालकर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो जो आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर है उन दोनों पे आपका ओटीपी चला जाएगा, ठीक है। जैसे आपका मोबाइल नंबर जो लास्ट में देख सकते हैं, ऐसे ही आपका भी लास्ट में जो नंबर होगा उसी पे ओटीपी जाएगा, या आप अपना ईमेल पे भी चेक कर सकते हैं, दोनों जगह ओटीपी जाएगा।
ठीक है, उनतीस सेकंड का मौका मिलेगा। उस उनतीस सेकंड में आपका ओटीपी चला जाएगा उनतीस सेकंड के अंदर ही, और उसी ओटीपी को आपको यहाँ पे डाल देना है और आपको क्या करना है, सबमिट पे क्लिक करना है। ओटीपी डालने के बाद जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे आप नेक्स्ट ट्रेनिंग प्रोफाइल पेज पे चले जाएंगे। ट्रेनिंग प्रोफाइल में आपका कुछ इस प्रकार खुलेगा। यहाँ पे आपको फ़ोटो दिखाई देगा, ठीक है, आपका रोल नंबर यहाँ दिखाई देगा, ट्रेनिंग नेम दिखाई देगा और एकेडमी सेशन जैसे कि आपका जो भी दो हज़ार उन्नीस से एडमिशन है, दो हज़ार चौदह से एडमिशन है। देखिए यहाँ पे मैं बता दूँ दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार बीस तक जो भी कैंडिडेट हैं जिनका सर्टिफिकेट रिलीज कर दिया गया है और आपका सर्टिफिकेट में प्रोफाइल रिलेटेड कोई गड़बड़ी है, जैसे कि आपका नेम में गड़बड़ है या मदर्स नेम में गड़बड़ है या डेट ऑफ बर्थ में गड़बड़ है या फादर नेम में गड़बड़ है, तो आप इसको सही कर सकते हैं, या आपका प्रोफाइल फ़ोटो में गड़बड़ है। देखिए क्या क्या सही कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों को सेलेक्ट करना होगा, जैसे यहाँ पे father name, mother name, date of birth, training training name, उसके अलावा अन्य देख लीजिए जो जो गड़बड़ी है आप सभी को एक साथ सही कर सकते हैं। फोटोग्राफ में चेंज करना है, जो भी आप लोग का यहाँ पे प्रॉब्लम है, जब उस पर आप लोग क्लिक करेंगे, जैसे मान लीजिए कि फादर नेम मदर नेम सही है, आपका नाम गड़बड़ है, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ गड़बड़ है और फोटो गड़बड़ है, तो आपको यहाँ पे तीनों जिस जिस जो पे जिस पे जिस पे आपका गड़बड़ हुआ है ना उसको टिक करना होगा। जैसे मेरा तीन पे गड़बड़ है ना, तो डेट ऑफ बर्थ में मेरा गड़बड़ है, ट्रेनिंग नेम और फोटोग्राफ गड़बड़ है। उसके बाद अब आपको यहाँ पे देखिए करेक्ट डेट ऑफ बर्थ यहाँ देना है। जैसे कि अभी डेट ऑफ बर्थ मैं आप लोगों को दिखा दूँगा अभी डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो यहाँ पे अभी जो डेट ऑफ बर्थ दिया गया है यहाँ पे पाँच जून दो हज़ार इक्कीस है, लेकिन मेरा डेट ऑफ बर्थ जो देना है वो डेट ऑफ बर्थ जो सही है वो एक मई दो हज़ार होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं date of birth correct date of birth पूछ रहा है तो करेक्ट डेट ऑफ बर्थ मैंने डाल दिया। फिर उसके बाद करेक्ट ट्रेनिंग नेम दे, यहाँ पे आप लोगों को अपना नेम सही देना है। जैसे यहाँ पे नाम देखिए राधे श्याम मुझे करना था और मेरा पिछला जो नाम आया था वो क्या था, आजाब नंदन नाम आया था, ठीक है। तो ये सही कर लिया हमने। अब करेक्ट नेम भी दे दिया, करेक्ट डेट ऑफ बर्थ भी मैंने दे दिया। अब देखिए लेटेस्ट ट्रेनिंग फोटोग्राफ, जो आपका लेटेस्ट का फोटोग्राफ है, जो अच्छा वाला फोटो होगा वो आप यहाँ पे आपको अपलोड करना होगा, ठीक है। जिस नाम से आप लोग सेव करके रखे हैं, जैसे मैं जोकर के नाम से रखा हूँ तो वो जोकर के नाम से <laughs> यहाँ पे दे दिया। और देखिए टेंथ और ट्वेल्थ का डॉक्यूमेंट कोई भी एक इसमें लगेगा, जैसे टेंथ का आप लोग लगा दीजिए, टेंथ का पीडीएफ यहाँ पे पीडीएफ, जेपीजी या फोटो कोई भी बना लीजिए, उसको आप लोग यहाँ पे मार्कशीट आप लोग टेंथ का अपलोड कर दीजिए। फिर यहाँ पे देखिए एफिडेविट फॉर फोटोग्राफ चेंज, अब एफिडेविट आपको अपने कचहरी से बनवाना पड़ेगा, ठीक है। किसी भी वकील से मिलकर एफिडेविट बनवा लेंगे और कुछ रुपए लेंगे, वो एफिडेविट बना लेंगे। उस एफिडेविट को आप लोग यहाँ पे अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद आपको सबमिट ग्रीवेंस पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ तो मैंने सारी डिटेल बता दिया कि मेरा डेट ऑफ बर्थ सही करना है, ट्रेनिंग का नाम सही करना है, फोटो सही करना है, लेकिन आपके हो सकता है कि आपके फादर नेम गलत हो, मदर नेम भी गलत हो, तो उस पर आप लोग क्लिक करेंगे। जैसे ही फादर नेम पे क्लिक करेंगे तो आपका फादर नेम पूछेगा ना, पिताजी का नाम, करेक्ट फादर नेम।
तो जो आपका करेक्ट करना है फादर नेम पे क्लिक करेंगे तो आपका ये जैसे यहाँ पे करेक्ट ट्रेनिंग नेम दे रहा था वैसे ही आपका करेक्ट फादर नेम दे देगा यदि आपका फादर नेम गड़बड़ होगा। तो इस तरह आपको यहाँ पे बस सबमिट ग्रीवेंस कर देना है और सारी यहाँ पे डिटेल आप लोग को आपने सबमिट ग्रीवेंस करने के बाद आपका ग्रीवेंस कुछ इस प्रकार लिख कर आएगा, योर ग्रीवेंस आईडी नंबर। ये आईडी नंबर आप लोग नोट कर लेंगे, ठीक है। अपने मोबाइल में सारा काम करना है, आपको कॉलेज जाने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग बहुत परेशान हो जाते हैं कॉलेज दौड़ने दौड़ते दौड़ते, ये आप लोग के लास्ट मौका है, अच्छे से कर लीजिए, अपने मोबाइल से ही कर लीजिए। और ये ग्रीवेंस आईडी को आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जैसे मैं स्क्रीनशॉट इसका ले ले रहा हूँ। उसके बाद देखिए इस ग्रीवेंस आईडी को लिखने के बाद आप लोगों को बोल जा रहा बोला जा रहा है note ID down for further reference, click here to view status, और आप स्टेटस भी देख सकते हैं। और इसी आईडी से, यही ग्रीवेंस आईडी है, ये भूल जाएगा तो फिर आपका सही नहीं हो पाएगा। इसको आप लोग लिख कर रख लें अपने कॉपी पे, डायरी पे, स्क्रीनशॉट हर जगह तीन चार जगह रख लें, जिससे कि आपको फ्यूचर में आसानी हो। और बाद में आप लोग इसी चीज़ को क्या कर सकते हैं, आसानी से देख सकते हैं। और ग्रीवेंस कुछ दिन बाद आप लोग का यहाँ पे ग्रीवेंस करने के बाद 30 से 35 दिन बाद, 30 से 45 दिन में आपका जो सर्टिफिकेट है करेक्ट होकर सही होकर आपके पास आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार आप लोग ग्रीवेंस कर लेंगे। उम्मीद करता हूँ इसी तरह की वीडियो पाने के लिए आईटीआई से रिलेटेड यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें कि आईटीआई से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन और आईटीआई से सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलता रहे। आज के लिए वीडियो में इतना ही। और किसी तरह क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। पर्सनल कोई क्वेरी हो, आपको कोई दिक्कत आ रहा हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम की आईडी की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप लोग जरूर मुझे मैसेज करिएगा यदि आपको ग्रीवेंस करने में कोई प्रॉब्लम आती हो तो, ठीक है। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys. मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए बाय।